Hello everybody, this is Dhiraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Major Crops के बारे में। पिछले वीडियो तक हम लोगों ने जो टाइप्स ऑफ फार्मिंग हम पढ़ रहे थे, तो टाइप्स ऑफ फार्मिंग में मेजर जो डोमेन्स थे वो कंप्लीट कर चुके हैं। Commercial farming was the last topic which we have discussed in our video. ठीक है, अब हम जो पढ़ेंगे वो क्रॉप्स के बारे में। देखो, खेती तो कर रहे हैं आप, ठीक है, लेकिन किन क्रॉप्स की खेती कर रहे हैं वो जानना भी जरूरी है, क्यों कर रहे हैं, कैसे क्या होती है, वो सारी चीजें भी समझना जरूरी है। तो आइए आप और हम मिलके इस वीडियो लेक्चर में खेती करते हैं, मतलब खेती को समझते हैं। ठीक, अब देखो क्या है, क्रॉप्स आर वेरी एसेंशियल। हमें आज मतलब आ, जैसे मैं पढ़ा पा रहा हूं, आप पढ़ पा रहे हैं, हम सारी चीजें अपने काम कर पा रहे हैं क्योंकि हमारे अंदर एनर्जी है। एनर्जी कहां से आएगी? जब हम खाना खाएंगे। ठीक है, खाना कहां से आएगा? प्लांट्स। तो plants is one of the important source of food. ठीक है, तो there are variety of crops grown to meet the need of population. तो एक तो ये इंपॉर्टेंस हो गई क्रॉप्स की बहुत ज्यादा, कि पॉपुलेशन की जो भी जरूरतें हैं, ठीक है, एनर्जी रिक्वायरमेंट्स है, तो वो क्रॉप्स से आ रही है। अगली चीज क्या है कि जब ये क्रॉप्स ग्रो होती है तभी दूसरी इंडस्ट्रीज भी चलती है। ठीक है, कैसे? तो crops supply raw material to agro based industry. Agro based industry क्या होता है ये भी समझ लो। जैसे कुछ इंडस्ट्रीज ऐसी होती है जो डिपेंडेंट होती है एग्रीकल्चरल सेक्टर के ऊपर। मान लो बिस्किट बन रहा है, इसी चैप्टर मैंने स्टार्टिंग में बताया, बना के बताया था आपको। अब वो बिस्किट बनाना है तो बिस्किट कहां से बनेगा? आटे से बनेगा, मान लो मैदे से बनेगा। अभी आटा मैदा कहां से, ऊपर से आएगा क्या? नहीं, उसके लिए आपको वीट ग्रो करना होगी। आ गया समझ में? जब तक आप वीट ग्रो नहीं करोगे तो वो वीट से आटा मैदा जो भी है, व्हाइट फ्लोर वगैरह वो सारी चीजें नहीं बनेगी, वो नहीं बनेगा तो बिस्किट नहीं बनेगा। तो इस तरह से क्या होता है कि क्रॉप्स जो होते हैं, तो crops supply raw material to agro based industry, मतलब वो सारी इंडस्ट्री जो एग्रीकल्चरल सेक्टर पे डिपेंडेंट होती है, उन सारी इंडस्ट्रीज को रॉ मटेरियल कहां से मिलता है? क्रॉप्स से मिलता है। तो अब सवाल यही है कि क्रॉप्स ऐसी कौन-कौन सी होती हैं, तो वो सारी क्रॉप्स मैंने आपको यहां पर बता दी है। ठीक है, तो major crops which we are going to study. तो इस वीडियो लेक्चर में हम मेजर, इन Major Crops को जो ग्रेन वाली Major Crops है, ग्रेन मतलब अनाज, तो जैसे वीट, राइस, मेज, मिलेट, तो ये फिर अलग कैटेगरी हो जाएगी फाइबर क्रॉप और बिवरेज क्रॉप। ये भी समझाता हूं मैं आपको, देखो क्या है। तो पहले हम ये देखते हैं कि वीट, राइस और मेज और मिलेट्स, ठीक है, तो ये जो चार क्रॉप्स हैं ये Major Crops की कैटेगरी में आ गई है, मेजर ग्रेन्स वाली क्रॉप की कैटेगरी में आ गई जो अनाज होता है। ठीक है, अब उसके बाद में फिर हम कॉटन, टी और कॉफी ये सारी चीजें भी पढ़ेंगे, जूट के बारे में भी पढ़ेंगे, तो ये नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। क्लियर है? अब अगर देखते हैं हम Major Crops में, पहली क्रॉप हमारे पास आ गई राइस। राइस, अभी बताओ किसको राइस नहीं पता है? सभी को पता है। क्यों? क्योंकि सभी लोग खाते हैं। ठीक, अब पसंद किसको है किसको नहीं वो बात अलग है, बाकी राइस हर इंसान ने देखा है। अब राइस के बारे में अगर हम देखें तो rice crop is one of the major food crop of the world. ठीक है, वर्ल्ड वाइड ये एक ऐसी क्रॉप है जिसे क्या किया जाता है, कंज्यूम किया जाता है। वीट भी एक ऐसी क्रॉप है। तो अधिकतर क्या होता है कि हम जो क्रॉप्स पढ़ रहे हैं वो Major Crops की कैटेगरी में आ रही है। ठीक है, वर्ल्ड वाइड उन्हें एक्सेप्ट किया जा रहा है, वर्ल्ड वाइड उन्हें कंज्यूम किया जा रहा है। तो Major fruit crop of the world, पहला पॉइंट तो आप ये लिखेंगे राइस में। अगली चीज क्या है, it is the staple diet of tropical and sub tropical region, ठीक, दोनों ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल। अच्छा एक चीज और बताऊंगा मैं आपको, नहीं जैसे ये ट्रॉपिकल हो गया, ये वाला एरिया सब ट्रॉपिकल हो गया, तो ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल इतने पार्ट में, पूरे पार्ट में, वर्ल्ड के इतने पार्ट में राइस को कंज्यूम किया ही जाता है। अब आप बोलोगे आपने पोलार रीजन क्यों छोड़ दिया, ठीक है, ये वाला जो पोलार रीजन है ये क्यों छोड़ दिया, तो देखो पोलार रीजन में ग्रेन्स पे लोग उतना ज्यादा डिपेंडेंट नहीं होते। पोलार रीजन, रीजन में अधिकतर लोग मीट और इन चीजों पे ज्यादा डिपेंडेंट होते हैं, और हम मेजर डोमेन में पढ़ रहे हैं, तो मेजर डोमेन में क्या होता है, पोलार रीजन में क्योंकि आ, लोग मीट और इन सारी चीज़ों पे ज़्यादा डिपेंडेंट होते हैं, ठीक है, नॉन वेजिटेरियन होते हैं, तो उस सेंस में यहाँ पे सब पोलार नहीं लिखा है, और इसीलिए यहाँ पे staple diet of tropical and sub tropical regions लिखा है। एनसीईआरटी के एक एक शब्द में जान होती है, एक एक शब्द एक अलग मीनिंग लेके आता है, ठीक है। तो ये हो गया आ, कि it is the staple diet, मतलब लोग डेली यूज में, मतलब डेली खाते हैं, डेली कंज्यूम करते हैं, staple diet of tropical and sub tropical regions, ठीक। Rice needs high temperature, high humidity and rainfall. Rice को कल्टीवेशन के लिए, राइस के कल्टीवेशन के लिए आपको हाई टेम्परेचर चाहिए रहेगा, हाई ह्यूमिडिटी और हाई रेनफॉल, ठीक है। Rice is one of the most water consuming crop, ठीक है, सबसे ज्यादा क्या कंज्यूम करती है, पानी कंज्यूम करती है राइस। जैसे राइस, जूट और जूट भी है और भी क्रॉप्स हैं, लेकिन it is one of the most water consuming crop. तो बारिश भी आपको चाहिए रहेगी, बहुत सारी बारिश चाहिए रहेगी, ठीक है। हाई टेम्परेचर भी चाहिए रहता है ताकि वो क्या हो, उसके जो मतलब प्रोड्यूस जो आपको अल्टीमेटली राइस सीड्स जो मिलने वाले, राइस जो मिलेगा आपको, ठीक है, तो वो क्या हो जाए, अच्छी तरह से राइप हो जाए, पक जाए, उसके लिए टेम्परेचर भी ज़्यादा चाहिए रहता है। तो ये सारे रिक्वायरमेंट्स हैं। अब कौन कौन कहाँ कहाँ प्रोड्यूस होता है राइस, तो China leads in the production of rice, सबसे ज्यादा प्रोडक्शन होता है अगर राइस का तो चाइना में, followed by India, second number पे हम आ गए, हराना है हमें, ठीक है। तो China leads the production of rice followed by India, Japan, Sri Lanka, Egypt. तो इन, अच्छा इजिप्ट बोल दिया मैंने, ठीक है। अब आप सोचोगे इजिप्ट में तो पानी की कमी होती है, नहीं, ठीक है, आपने अभी तक जितना इजिप्ट देखा है मतलब मूवीज वगैरह में, तो वहां पे आपको सूखा दिखता है, लेकिन इजिप्ट से एक नदी निकलती है, उस नदी का नाम है Nile, and Nile is the longest river of world. Longest बोला मैंने, मतलब बहुत लंबी, आधे अफ्रीका में बहती है वो। तो उस रिवर से क्या है कि कैनल्स वगैरह बना दी गई है, ठीक, नहर बना दी गई है, तो उसके थ्रू क्या हो जाता है, आर्टिफिशियली पानी, पानी दे दिया जाता है राइस क्रॉप को। तो these are the nations which produces rice, clear है। अगला क्या है, in West Bengal and Bangladesh two और three crops are grown in a year, ठीक है। जैसे ऑस, अमन, बोरो, ये सारी क्रॉप्स के अलग अलग टाइप है, मतलब अलग अलग सीजन में जब राइस ग्रो किया जाता है तो उसे ऑस, अमन, बोरो कहा जाता है। ये आप पढ़ोगे आगे टेंथ क्लास में, ठीक है, जब जब टेंथ में पहुंचोगे। अब ये मैंने एक हिंट दे दिया आपको। तो यहाँ पे बताया गया वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश में दो या दो से ज्यादा, मतलब तीन बार तक, एक साल में तीन बार तक राइस क्रॉप को क्या कर लिया जाता है, कल्टीवेट कर लिया जाता है। क्लियर है। नेक्स्ट देखो क्या है, नेक्स्ट आता है मेजर क्रॉप में जो हमारे पास अब नेक्स्ट क्रॉप है वो है वीट। वीट देखते हैं। वीट भी आप सभी लोगों ने देखा होगा, ठीक है। ये देखो वीट की हार्वेस्ट चल रही है, मतलब कटाई चल रही है यहाँ पे, ठीक। वीट जो है तो वीट भी स्टेपल डाइट है ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल के लोगों की। अब क्या होता है, इसकी क्लाइमेटिक कंडीशन देखो तो wheat requires moderate temperature and rainfall during growing season and bright sunshine at the time of harvest. इसकी जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो समझने की कोशिश करना, ठीक है। क्लाइमेटिक कंडीशन ऐसी है वीट की कि जब आप सो करोगे, ठीक है, सीड्स को जब सो करोगे तो इसे पानी भी चाहिए रहेगा और पानी के साथ साथ में विंटर कोल्ड क्लाइमेट चाहिए रहेगा। जब आप सो कर रहे हो, जब आप उसे बोने वाले हो, फिर जब वो बड़ा हो जाएगा वीट, ठीक है, मतलब उसके अंदर कह लीजिए सीड्स बैठ गए, सारी चीजें हो गई है, तो during the type of during the time of ripening, जब पकने वाला रहता है वीट, तो पकने के लिए उसे क्या चाहिए रहती है, ब्राइट सनशाइन चाहिए रहती है, जैसे लिखा है and bright sunshine at the time of harvest. जब आप उसे काटने वाले हो ना, उस समय पे उसे बहुत ब्राइट सनशाइन चाहिए रहती है। तो हमारे यहाँ वीट कब ग्रो की जाती है देखो, तो in India it is grown in winters. तो विंटर्स के टाइम पे क्या रहता है कि कैनल्स वगैरह के थ्रू पानी मिल जाता है और कभी-कभी बारिश भी होती है हमारे यहाँ विंटर्स में, तो वैसे भी पानी मिल जाता है साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस के कारण। और एक और चीज क्या हो जाती है कि अब जब उसको हार्वेस्ट के टाइम पे ब्राइट सनशाइन चाहिए रहता है तो अक्टूबर नवंबर में आप उसे सो कर देते हो और मार्च आते आते क्या हो जाता है, समर्स आने लगते हैं, तो उसको ब्राइट सनशाइन मिल जाती है। तो in India it is grown in winter. India के अलावा कहां कहां ग्रो किया जाता है, तो wheat is grown extensively in USA, Canada, Argentina, Russia, Ukraine, Australia, India. तो इन और देशों में भी क्या किया जाता है, वीट ग्रो किया जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लार्ज ट्रैक्स ऑफ लैंड है और इसके बाद में एरिया जो है तो वो सूटेबल है बहुत ज्यादा for for the cultivation of wheat. आ गया समझ में? तो Major Crops में हमने वीट भी पढ़ लिया। वीट के बाद में अब क्या अगला, अगला है मिलेट्स। अब मिलेट्स को पढ़ेंगे, मिलेट्स को समझते देखो क्या है। तो millets known as coarse grain and can be grown on less fertile and sandy soil. तो अब ये जो क्रॉप है बेचारी ये नखरे नहीं करती कि मतलब मुझे पानी भी चाहिए, ब्राइट सनशाइन भी चाहिए। राइस और वीट के नखरे थे, ठीक है। ये क्रॉप सीधी सी क्रॉप है। मिलेट्स में क्या क्या होता है मैं बताता हूं। तो जैसे हम जैसे कहते हैं क्या कि आप लोग जब बीमार हो जाते हो दलिया वगैरह बनता है आपके लिए, ठीक, तो वो जैसे ज्वार, बाजरा, रागी, ये सारी चीजें सुनी आपने, ये आपके आ, आ, कह सकते हैं कि फूड में डाली जाती है, आपके खाने में दी जाती है आपको। और ये क्या रहती है, न्यूट्रिशनल वैल्यू जो रहती है इसमें बहुत हाई रहती है, ठीक है। तो ज्वार होता है, बाजरा होता है, ठीक है। फोटोग्राफ देख लीजिए, फोटोग्राफ से आपको समझ में आएगा। बाजरे की रोटी, ठीक, तो ज्वार, बाजरा और रागी, रागी खास करके उत्तर प्रदेश, बिहार वगैरह वहां पे ये ग्रो की जाती है, ठीक है। तो अब known as coarse grains and can be grown on कच्चा अनाज जिसे कहते हैं, कोरस ग्रेन कहा जाता है इसे, and can be grown on less fertile and sandy soil. तो मतलब ऐसा नहीं कि अब वीट के लिए जैसे मैं आपको बताऊं तो एलिवल सॉइल लगती है, ठीक है, सॉइल नखरे कर रही है, मतलब क्रॉप बोल रही है कि मुझे तो अच्छी फर्टाइल एलिवल सॉइल चाहिए। आ, वही राइस के लिए भी क्या है, एलुवियल सॉइल मांगते हैं। लेकिन ये ऐसी क्रॉप है मिलेट्स जो लेस फर्टाइल सैंडी सॉइल में भी ग्रो की जा सकती है, ठीक है। Needs low rainfall And high to moderate temperature and adequate rainfall. देखो यहाँ पे दो बार रेनफॉल है, मतलब वैसे तो ये कम रेनफॉल में भी ग्रो, ग्रो होने वाली क्रॉप्स हैं, ठीक है। मिलेट्स जितने भी हैं, ज्वार बाजरा रागी जो पड़े, कम रेनफॉल में भी ग्रो हो जाते हैं। हाई टू मॉडरेट टेम्परेचर, अब अलग अलग डिपेंड करता है, जैसे राजस्थान में भी ग्रो हो रहे हैं, बिहार में भी, उत्तर प्रदेश में भी। हाई टू मॉडरेट टेम्परेचर में काम चल जाता है। और एडिक्वेट मतलब जितना जरूरी है सिर्फ उतना पानी चाहिए, ऐसा नहीं कि खूब पानी चाहिए इन्हें, ठीक है। ये हो गया। अब क्या है, jowar bajra and ragi are grown in India. तो जो मिलेट्स हैं इंडिया में कौन कौन सी मिलेट्स ग्रो की जाती है, ज्वार बाजरा रागी, ये मैंने आपको बता दिए तीनों, clear. Other countries are Nigeria, China, Niger, ठीक है। सो इंडिया के अलावा ये दूसरी और कंट्रीज हैं जहां पे मिलेट्स ग्रो की जाती है, क्लियर है। सो Major Crops में हमने एक जो क्रॉप पढ़ी वो मिलेट्स हो गई। क्या क्या पढ़ लिया, राइस, व्हीट, मिलेट्स। अब जो अगली क्रॉप देखते हैं मेजर क्रॉप में, वो कौन सी है, वो है मेज। मेज यानी क्या, भुट्टे जो होते हैं, क्लियर है। मेज आप लोगों ने ये देखे हैं। अब मेज क्या है, तो मेज किस तरह से कह सकते हैं क्या ग्रेन क्रॉप में आ गई, तो यहाँ पे बहुत इसका आटा भी बनता है, सारी चीजें होती है, इसको बहुत सारी कह सकते हैं डिशेस में यूज किया जाता है, तो एक स्टेबल डाइट का पार्ट हो जाता है, ये भी कंज्यूम करते हैं लोग। Maize requires moderate temperature, rainfall and lots of sunshine. क्या क्या चाहिए रहता है मेज की क्लाइमेटिक कंडीशन समझो, तो मेज को ग्रो होने के लिए चाहिए रहेगा, मेज रिक्वायर्स मॉडरेट टेम्परेचर, मतलब बहुत ज्यादा भी नहीं बहुत कम भी नहीं, moderate temperature, rainfall and lots of sunshine. Sunshine चाहिए रहती है इसे ताकि क्या हो, जैसे यूजुअली इंडिया में, इंडिया में दोनों सीजन में, रबी सीजन में भी मतलब विंटर्स के टाइम भी और खरीफ बारिश के टाइम भी, दोनों टाइम पे कल्टीवेट की जाती है, क्योंकि इंडिया एक ट्रॉपिकल कंट्री है, तो सनशाइन जिस जो रिक्वायरमेंट है वो तो हमेशा मिल ही जाती है, क्लियर है। तो maize requires moderate temperature, rainfall and lots of sunshine, ये हो गया। It needs well drained fertile soils, ठीक है। अब इसे सॉइल कैसे चाहिए रहती है, तो अच्छी soil, well drained fertile, well drained मतलब पानी वानी भी मिले और फर्टिलिटी भी हो सॉइल में, तो वेल ड्रेन्ड फर्टाइल सॉइल चाहिए रहती है। और अगली चीज क्या है, maize is grown in North America, Brazil, China, Russia, Canada, India and Mexico. तो ये सारी कंट्रीज की लिस्ट हो गई है, कहां कहां maize is grown in North America, Brazil, China, Russia, Canada, India, Mexico. तो ये सारी कंट्रीज हैं, ध्यान रखना है। अब देखो क्या इसमें क्वेश्चन डायरेक्ट कैसे आते हैं, write a short note on maize, maize पे शॉर्ट नोट लिख, लिखने को आ गया, या फिर write three major grain crops, ठीक है। तो मेजर ग्रेन क्रॉप्स में आप तीन कोई सी भी लिख दो आपको जो पसंद आ रही, जो जिस जो आपको खाने पसंद है, ठीक है। तो वैसे ध्यान रखना है। अब देखो मेजर क्रॉप में मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या बताया, मेजर क्रॉप में मैंने स्टार्टिंग में आपको ये बताया कि ये तो चार क्रॉप जो अभी हमने पढ़ी ये तो ग्रेन्स में आ गई, अनाज में आ गई। बाकी इसके अलावा फाइबर क्रॉप भी है कुछ, जिस फाइबर क्रॉप मतलब जिससे कपड़ा बनता हो, जिसके अंदर फाइबर है, रस्सी हो, धागे हो। तो अब आप बोलोगे क्रॉप में भी धागे हैं, तो जी हाँ, यही चीज हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। फिर उसके बाद बीवरेज क्रॉप के बारे में पढ़ेंगे। तो ये दोनों चीजें मैं आपको नेक्स्ट और उसके बाद वाले वीडियो में बताने वाला हूं। तो यहां तक पढ़ा हमने Major Crops में इन चारों क्रॉप्स को, क्लियर है। यहां तक किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section.
Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.